नमश्कार दोसों, आप शबी का बहुत हैं, दोसों आप शबी को बतादे कि आने वाली 5 दिनों का शमय आप शबी की जूनकाल में वो घटना होगी जोने आप कभी भूल नहीं पाएंगे, यू कहें तो दोसों, जिन्दगी पर यह घटना आपको याद रहेगे विया दोसों हम आप शुवी को बता दे कि अगले 5 दिनों का आशों में आपके लिए बहुत ज़ाधा चुन्वती पूर रहेंगे लेकिन दोसों आप शुवी को यह बार भी बता दे कि इन 5 दिनों के बार आपकी जिंदगी एक नया मूर लेगी तो दोस्तों क्या है आकिर पूरी बात अगले पांच दिनों में क्या अच्छा क्या बुरा आपके इशाथ होगा या जाने के लिए आप इस वीडियो को दोस्तों अंत तक जरूर देखेगा यह हम आप शुबिश निवदर करते हैं तब दोस्तों आप पूरी बात को अच्छ को बता दे कि आपकी लाइफ में अब वाश्य में आ गया है जब आप अपनी जिन्दगी के बड़े बदलाव को महशू करेंगी जिए दोस्तों आपको दोखाई देने वालों को अब मिलने वाली है बड़ी शजा दोस्तों मैं जानता हूं कि पिछले कई शालों की तरह या हमारे बिवाह कब होगा हमारे जिनकाल में बहुत शारी प्रिशाने चल रही है हम बहुत यदा मेहनत करते हैं पिर भी हमेशे बलता क्यों नहीं मिल पा रही है जिये दोस्तों अब आप शुपो इचादे कि आप लोग अब बिल्कुल भी पैशान ना हूँ अब आप लोग बिल्कुल भी माइस ना हो कि दोसरों आने वाले पास दिनों में गरू में आशा बदला हो रहे हैं गरं में आशा प्रेविर्तन हो रहे हैं जो की दोसरों आप शविख के लिए बहुत यदा लाब कारी रहेगा तोसवख कुपता बदा दे कि कई बार आपके शाथ हिसा हुआ है कि आपके अपने ही कई बार आपके पीट पीछे चूरा मार देते हैं और दोस्तों लोग आपको अपनी बातों में उलजा देते हैं और आपके शबी राज निकलवा कर आपकी भावनों के शाथ खिलते हैं दोश्व आपको धोखा दे जाती हैं और यह बात तो आप जानते ही होंगे कि दोश्व आज के जमाने में सच्चा प्यार मिलना बहुत जदा मुश्किल है कई वार आप लोग को प्यार में दोखावी मिलता है आप लोगों ने जिससे शच्चा प्यार किया जिससे अपनी सच्ची महपत करी उसे अपना बनाने के लिए हर शंभव कोशिश करी लेकिन दोसों बदले में उन्होंने आप के लिए क्या किया आप हमें कमेंट करकी दोसों जरूर बताईएगा दोसों उन्होंने आपको शिप अपने मतलब के लिए अपना बनाया आप शिप प्यार बरी दो मीठी बाते की और उनका मतलब निकल गया तो आपको उशे दोखा मिला, बिश्वास घात मिला किशे ने सही कहा है कि दोसों आज की जमाने में आपकी मान से ज़्यादा प्यार आपको कोई भी नहीं देशकता दुनिया शिरुप आपकी तरक्की से, आपकी पेशे से, आपकी काम्याभी से जलती है प्रंदों दोसों आप शबी को बता दे कि आप याश में बिल्कुल भी निराश ना हो कि दोसों अब आपको धोके देने वालों को सजा मिलेगी और क्या आप जानते हैं कि उनकी शब से बड़ी सजा क्या होगी जिया दोसों हमें आप शबी को बता दे कि उनके सबसे बड़ी श्रा होगी वह है आपकी तरकी आपकी कामयापी और आपकी शबलता जिया दोसों क्यों दोसों आप शबी को बता दे कि जब आप लोग हशेंगे तब ये लोग रोएंगे जब आपके चेहरे पर प्यारी शिशक मुश्कान देखेंगे तो दोस्तों इन लोगों के अंदर जलन और शिश्या की भावना जाग जाएगी और आपको मुश्कराता देख ये लोग रोएंगे दोस्तों आपको मैं बता दू कि आने वाले पांस दिनों का जो शमय होगा उनमें आपको थोड़ा शाग शमल कर रहने की जटो है जी दोस्तों हम आप शुब बता दे की पांस दिनों के लिए जो आपका शमय होगा थोड़ा से चुनती पूर्ण भी रहने वाले है क्यों दोसो गरहों की जो जाल है वो आयशी बन रही है कि आपके लिए थोड़ा शा नकार्तम परभाव डाल सकती है क्यों दोसो इन पांस दिनों के अंतर जो गरहों की जाल बन रही है वो आपके लिए नकार्तम परभाव डाल सकती है लेकि दोसों घवराने का बात नहीं है थोड़ा शा आप शमल कर रहे घवराने की बात नहीं है आप इन दिनों में थोड़ा शो शमल कर रहे हम आप शिवी को बता दे कि आपको किनी चीजों में शावधानी बरतनी है लेकिन दोस्तों एक बात मैं आपको और बता दू कि इन पांच दिनों के बाद जो आपके शाथ होगा वो दोस्तों आपने कभी शपने में की नहीं सोचे होगी और आपके होज भी असमें उड़ जाएंगे दोस्तों आगे वीडियो में हम आपको पूरी बात बताने वाले हैं उश्य पहले दोस्तों अगर आप मारे चैनल पर नए है तो दोस्तों चैनल को ज़रूर शब्सक्राइब किजीगा और शाथ में लगे बेल नोचनुन को भी दबा देजीगा ताकि दोस्तों आने वाले हमारे वीडियो हर रोज आप तक पहुंचते रहे जिया दोस्तों तो आप शब्सक्राइब को बताना चाहेंगे कि आने वाले पांच दिनों का शमे थोड़ा श्रमल कर रहने वाला शमे होगा जिया दोस्व, इन पांच दिरों के शमय में आपकी उपर शंकट की बादल घीरे वे दिख रहे हैं, हलागि दोस्व, इस्तिती कुछी समय के लिए रहेगी, जिसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है, क्यों दोस्व, गरहों की इस्तिती हमेशा बदलती रहती है, आपकी जान रहने की आवशक्ता है, कि दोस्व, इस बार इस राशी के लिए अशुप संकेत मिल रही है, जिनके नुशार जीवन के लिए थोड़ा शाह शमल कर रहने की आवशक्ता होंगी, दोस्व, इस्तिती की विभ्यात में पढ़ने से बचे, यह आपके लिए बैतर होंगी, प्र दोस्व, यती पांच दिनों की बाद, तो आपके राशी के शौमी अब आने वाले पांच दिनों के बाद, आपके कर्म भाव में परवेश कर रहे हैं, यानि कि दोस्व, आपका चश्में शुरू होने वाला है, जिया दोस्व, आपको बता दे कि आर्थिक लाव के आउश फ्रा प्राप्त होने वाली है आत्री उनकाल में जितनी भी बात शहरु आहेँदम हो मटने की साथ। चाहे वो के तोर पर मिल सकती है फिल्गे में बिद्धी के तोर पर दोसों आप शुर्ब को तोरान बर्षों का देखा गया शपना पूरा हो शकता है और लंबे शमिशी काम की तलाश कर रही लोगों को काम मिल शकता है कि दोस्तों धनलाप की योग आपके निए बन रहे हैं धन विरिद्धिक की कारण आपको पारिवरिक खुश्यां भी प्राप्त होंगी हलाकि दोस्तों प्रेम शम्मद में कुछ परिशानियों का श्रामना भी आपको करना पर शकता है दोस्तों आप शूब बता दे किस दस बात तो यह है कि आपकी राश्ची के जो स्वामी है वह श्रनिदेव हैं आप पर वह महवान होने वाले हैं इसलिए दोस्तों भवन वहन इत्यादी का योग भी आपके लिए बनाएंगी और वित्ती मामलों में भी आपको कोई तकलिप नहीं होंगी दोस्तों यह बात तो सच है कि आप शबी लोग बहुत यदा परतिबाशाली हो लोग होते हैं नोकरी और जॉब करते हुए भी अपने खुद का बिजनस करने की सोच रखते हैं यह दोस्तों जो कि आपको दूसरों से अलग बनाती है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि आ परसानी से समझाने में हमेशा माहित रहते हैं कामियाब रहते हैं इसलिए आप लोग भागी दारी में भी शुबल रह जाते हैं खान पांच समद्द कारेश्चेतर में आपको उमिश्ची ज़्यदा धन प्राप्त होगा दोस्तों आने वाले पांच दिनों की बात का दोस्तों आपको योग शाती चुनने का आउशर भी प्राप्त होगा घरल्यों विवाद की कारण दाम प्रति जोन में कुछ तनाव हो शकता है इसे कहते हैं क्या होता है नशीव केश्य बदलता है नशीव यश्व बाते भी आप शुब को यश्मी मालम होगा जो भी लोग प्राइवेट श्रक्टर में जौब कर रहे हैं उनके लिए प्रमोशन की योग हैं आप अपने बुद्धी चतुराईशी अपेक्षा से अधिक धल्लाब प्राप्त कर पाएंगे दोस्तों आप शीव बताते कि आप लोग जो लोग होते हैं शपनों को शकार करने में यकिन रखते हैं आप लोग हार को कभी बरदाश ने कर पाते हैं वो दोस्तों आपकी यही मनशक्ता आपको एक दिन काम्याब जरू बनाएगी कि आपकी सदवायवार से एंग महिला के माध्यम से आपको इस दौरण धल्लाप की योग बनेंगे धल्लाप की प्राप्ती होने की प बात नहीं है कि दोस्तों अन्र जगों में आपको बहुत या अच्छा उपर मिल सकता है जिसे दोस्तों आने वाले पांच दुना कर्ष्व में आप शुब की जुनकाल में बहुत भड़ी खुशिया लेकर आने वाला शुम्य होगा तो दोस्तों उम्मीद करते कि आज को यह वीडियो आप शुबी को पशान आया है पशान आये तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और शादे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद